हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं Dr. Anand vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त है, एंजॉय कर रहे हैं। Data analytics for business decision IT वालों के सब्जेक्ट के लिए हम वापस आ गए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज लाया हूं, फिर से Antim prahar में आपके साथ बात होगी। ए I am L का पेपर आपका बहुत अच्छा गया, उस सब के लिए सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इसके डिटेल वीडियोज़ भी अवेलेबल हैं, ए I am L के अवेलेबल नहीं थे लेकिन इसके डिटेल वीडियोस अवेलेबल हैं, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है पहले वो डिटेल वीडियोस देखिए, उसके बाद Data Analytics का सब्जेक्ट स्टार्ट करिए। ये काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट होगा, कुछ इसमें प्रैक्टिकल मैनर्स भी रहते हैं, लाइक आर लैंग्वेज जो है इसका प्रैक्टिकली आउटपुट में रहता है। तो I hope आपके कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ ने इसकी आपको क्लासेस कराई होंगी, प्रैक्टिकल क्लासेस कराई होंगी। अगर नहीं कराई हैं तो अब यहाँ पे चिंता करने की कोई बात नहीं, क्योंकि एग्जाम में प्रैक्टिकल इसका होता नहीं है, थ्योरी आती है। तो थ्योरी के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें रहेंगी, कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, सब बहुत ही ईजी और स्कोरिंग पेपर IT वालों के लिए सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पेपर रहता है ये चारों सेमेस्टर में मिला के। मतलब जो अगला सेमेस्टर आपका फोर्थ सेमेस्टर रहेगा उससे भी सॉरी उससे भी ज़्यादा जो पेपर हमारा रहने वाला है स्कोरिंग पेपर वो Data Analytics का रहने वाला है। तो इसको काफ़ी अच्छे से तैयार कीजिएगा, क्योंकि यूजुअली इसके अंदर बच्चे सत्तर अस्सी नब्बे भी कवर कर लेते हैं। बेसिक थ्योरी है, थोड़ा सा हमको डेटा के बारे में जानना होता है। तो Antim prahar शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको डेटा के बारे में यहाँ पे ब्रीफ कर देता हूँ। डेटा वैसे तो रॉ फॉर्म को बोला जाता है, जैसे लाइक नंबर्स हो गए, कोई डिजिट्स हो गया, कोई नेम्स हो गया, लेकिन इस सब्जेक्ट में डेटा का मतलब एज ए इंफॉर्मेशन है। यानी कि अगर कोई डेटा, कोई यूनिट रखा हुआ है, अभी ये समझाना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर मैं वो चीज़ नहीं समझाऊंगा तो आगे के Antim prahar आपको बिल्कुल ही समझ में नहीं आएगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा है दो तीन सात आठ नौ छः पाँच, तो ये आपका डेटा माना जाता है। और इंफॉर्मेशन इसको कहते हैं जिसके बेस पे आप डिसीजन ले सकते हो, like two to five, six to ten, है ना। अब टू टू फाइव के अंदर कितने, एक दो तीन है, और सिक्स टू टेन के अंदर वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर अगर मैं पॉपुलेशन कवर करता हूँ तो इस वाली रेंज में ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो मैं कहूँगा कि छः से दस नंबर लाने वाले बच्चों की संख्या जो है वो ज़्यादा है एज़ कंपेयर, तो हमारा जो ओवरऑल रिजल्ट रहा वो अच्छा रहा, है ना। तो ये एक डेटा और इन्फॉर्मेशन के बीच में छोटा सा डिफरेंस था। लेकिन जब हम ये सब्जेक्ट का आंसर दे रहे होते हैं तब हम यहाँ पर एज अ डेटा को इन्फॉर्मेशन तरी ही समझिए। और डेटा बेसिकली कुछ भी हो सकता है, आपके नंबर्स हो सकते हैं, कुछ नेम्स हो सकते हैं, मोबाइल नंबर, डिजिट्स, कुछ भी हो सकता है, है ना। अल्फा न्यूमरिक भी हो सकता है, न्यूमरिक भी हो सकता है, quantitative qualitative two kinds of data होते हैं। आगे अपन जैसे जैसे Antim prahar आएगा वैसे वैसे समझेंगे, और डिटेल वीडियोस में मैंने इसको काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश करी है।
पहला फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और आप सबको वापस से डिटेल Video फर्स्ट और उसके बाद ये सेकंड। IT के बुक्स भी अवेलेबल है, जिन्होंने बाय कर ली है बहुत बहुत बढ़िया, और नहीं बाय करी है तो वो बाय कर सकते हैं, ठीक है। मैं सिंगल बुक भी डेटा की अगर किसी को चाहिए तो सिंगल बुक भी नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। चलिए, और दो बुक तो वन नाइन्टी नाइन की सबने बाय कर ही रखी है, और जिसने नहीं करी है उसको अगर दूसरी की तो अब ज़रूरत है नहीं, इसलिए सिंगल बुक भी नाइन्टी नाइन की अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। अब data scientist roles and responsibility, description में लिंक दे दूंगा, है ना। Data scientist roles and responsibility. अब डेटा साइंटिस्ट क्या होता है? अब यहाँ पर साइंटिस्ट का मतलब उस व्यक्ति से है जो उस पर्टिकुलर फील्ड में रिसर्च कर रहा है। तो अब आप देखो क्वेश्चन का आंसर आपको उसी में से मिल जाएगा, किस पे रिसर्च कर रहा है साइंटिस्ट, डेटा पे रिसर्च कर रहा है, यानी वो डेटा को कलेक्ट करेगा, एनालाइज करेगा, गैदर, कलेक्ट करने को ही यहाँ पे गैदरिंग बोला है। डेटा को कलेक्ट एनालाइज करेगा, उसको मॉडल पे टेस्ट करेगा, मॉडल पे टेस्ट करके जो उसका रिजल्ट आएगा उसको प्रैक्टिकल फील्ड में टेस्ट करेगा, उसके प्रैक्टिकल फील्ड में जो रिजल्ट आएगा उसकी पायलट स्टडी करेगा, उसकी पायलट स्टडी पे जो रिजल्ट आएगा उसको फिर एक्चुअल प्रोटोटाइप प्रोडक्ट बना के मार्केट में लॉन्च करेगा, और फिर वो लॉन्च करने के बाद उसका फीडबैक लेगा। तो यही डेटा साइंटिस्ट का बेसिक वर्क होता है। अब इसके रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? पहले तो क्रूशियल रोल प्ले करता है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। यदि जो डेटा साइंटिस्ट है, आज की तारीख में कहा जा रहा है कि जैसे कि पहले घोषणा करके गए अब्राहम सॉरी आइंस्टीन साहब के अगला वॉर जो होगा वो पानी के लिए होगा, लेकिन हमें जो लगता है कि अगला जो वॉर होगा वो डेटा के ऊपर होगा, और जो भी देश जंग जीतेगा या हारेगा वो डेटा डिसाइड करेगा कि कौन सी एक्चुअल में उनके पास की इंफॉर्मेशन थी जिससे वो डेटा जंग जीते या हारे। जो नेक्स्ट जो वर्ल्ड वॉर की मैं बात कर रहा हूँ, है ना, उसमें जो मेन uh, जो रोल आने वाला है वो डेटा साइंटिस्ट का आने वाला है। तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पैकेज मैं कह रहा हूँ आज भी इंडिया के अंदर जो हाईएस्ट पैकेज जाता है वो डेटा साइंटिस्ट को जाता है, यानी कि बीस तीस लाख का पैकेज आराम से एज अ फ्रेशर उठाते हैं, लेकिन थोड़ा उस लेवल का नॉलेज होना चाहिए। तो data scientist play a crucial role in extracting variable valuable insight of the knowledge from of large volume. लेकिन लार्ज वॉल्यूम में डेटा आ रहा है उनमें से एक्सट्रैक्ट करना जो हमारे काम का हो वही डेटा साइंटिस्ट का काम है। तो क्रूशियल रोल रहता है। क्या क्या रोल है आइए देख लेते हैं। सबसे पहले डेटा को एक्सप्लोर करना और उसको प्रिपेयर करना। प्रिपेयर हमारे अकॉर्डिंग, यानी कि उसको क्लीन करना, नॉइजी डेटा हटाना, है ना, मिस डेटा है तो उसको फिलअप करना, फिर उसमें स्टेटिकल टूल स्टेटिकल टूल यूज करना। स्टेटिकल टूल तो वेरियस स्टेटिकल टूल्स होते हैं, ठीक है, रिग्रेशन, कोरिलेशन, है ना, एल्जेब्रा, लीनियर प्रोग्रामिंग, बहुत सारे स्टेटिकल टूल्स हैं, वो एनोवा टेस्टिंग, बहुत सारे हैं ना। तो उनमें से आर मॉडल कौन सा टूल हम यूज़ कर रहे हैं उसको यूज़ करना और उसकी मॉडलिंग बनाना। उसके बाद उससे एल्गोरिदम डेवलप करना, लाइक कि आपने एक एल्गोरिदम डेवलप करा जिससे आपको पता चल रहा है कि हर सातवां व्यक्ति अमेज़न पे आके मोबाइल सर्च कर रहा है, तो वो जैसे ही आप होम पेज पे आओगे हमेशा ब्लिंक हो रहा है, क्या हो रहा है, मोबाइल ब्लिंक हो रहा है। क्यों? क्योंकि हाईएस्ट सेलिंग उसकी जा रही है। तो इससे क्या होगा, इस एल्गोरिदम से उनकी सेल्स बढ़ेगी, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेगी। तो हमारी चॉइस के अकॉर्डिंग हमको जब एड्स दिखने लगते हैं, ये एल्गोरिदम डेवलपमेंट का काम होता है और बिहाइंड द सीन इसमें डेटा साइंटिस्ट रोल प्ले करते हैं। तो एक एल्गोरिदम डेवलप करता है जो डेटा के ऊपर बेस्ड होता है, फिर उस डेटा को विजुअलाइज करना यानी कि कम्युनिकेशन फाइंडिंग करना, डेटा विजुअलाइजेशन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वहां पर इसको और अच्छे से देखेंगे। फिर फीचर इंजीनियरिंग, फीचर इंजीनियरिंग क्या होता है, डेटा का एल्गोरिदम बना दिया, उसको बार बार टेस्ट करना, उसमें अपडेशन करते रहना ही फीचर इंजीनियरिंग है, है ना। रिलेवेंट फीचर्स जो अपडेशन करके और एनहांस करना अपने मॉडल को, इसी को, और फिर उस मॉडल को एनहांस करने के बाद उसका इवेल्युएट करना और उसको वैलिडेट करना। वैलिडेट यानी कि कोई बग वगैरह है तो उसको आइडेंटिफाई करना। और फिर interdisciplinary collaboration, interdisciplinary collaboration यानी कि अभी जैसे कि मैंने अमेजॉन के साथ टाइप करा, फ्लिपकार्ट के साथ, क्या हम इसको दूसरे वर्ल्ड में ऑटोमोबाइल कंपनीज के साथ टाइप कर सकते हैं, क्या हमारा ये जो मॉडल है दूसरे फील्ड में चल सकता है और चल सकता है तो इसको कैसे इंटरडिपेंडेंस बनाया जा सकता है। और जो गवर्नमेंट के इथिक्स है उनको भी फॉलो करना है, यानी कि किसी के प्राइवेसी का भी ध्यान रखना। किसका काम है, डेटा साइंटिस्ट के। ये रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल कंटिन्यूस लर्निंग, ये हर इंसान की होनी चाहिए, कंटिन्यूस लर्निंग की रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। फिर नेक्स्ट आता है कम्युनिकेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन करना, कम्युनिकेट करना अपने टॉप मैनेजर्स को कि मैंने ये आइडेंटिफाई करा और इससे ये फ़र्क आ रहा है और ये डिसीजन लेने में हेल्प करना। और डॉक्यूमेंटेशन करना है, एक डेटा हायरार्की जो हम क्रिएट करते हैं, डेटा का जो आर्किटेक्चर क्रिएट करते हैं वो डेटा साइंटिस्ट का ही रोल होता है। नेक्स्ट हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करना, डिसीजन लेने में हेल्प हो रही है तो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। और A B testing, A B testing क्या होता है, जब हम दो वेरिएबल्स की टेस्टिंग कर रहे होते हैं तो उसको ए बी टेस्टिंग बोलते हैं। बहुत ही सिंपल है, यानी कि आनंद की मिस्टर पिंटू के साथ टेस्टिंग हो रही है तो ए बी टेस्टिंग कहलाती है। अब इसमें चेक किया जाता है कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, कब कर रहा है, तो यहाँ पर ए बी टेस्टिंग इसी को बोलते हैं। लाइक कि हमने अमेजॉन फ्लिपकार्ट की टेस्टिंग कर ली, हमने किसी दो वेरिएबल की, बट इसके अंदर हम ए बी टेस्टिंग करते हैं तो वेरिएबल्स के जो एट्रीब्यूट होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम होते हैं, है ना। मतलब कि आप अमेजॉन और आप होंडा कंपनी की वेबसाइट की कंपैरिजन नहीं करोगे, आपकी एक दोनों ई कॉमर्स की कंपनी होनी चाहिए, दोनों सोशल, आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की तुलना नहीं करोगे, है ना। तो ये अपन को थोड़ा सा याद रखना है। तो ये ए बी टेस्टिंग का काम भी हमारा को कौन करके देता है, डेटा साइंटिस्ट करके देते हैं। आई होप ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा, कहीं कोई डाउट रहा नहीं होगा। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और अपनी ये सीरीज आगे बढ़ाते हैं। जय हिंद।